सतनाम श्री वाही गुरु जी श्री गुरु गुरंत सहिब जी दे अठाहट में पन्नेरी व्याख्या करते हैं जी स्री राग महला तीज्जा सहज नो सब लोच दी बिन गुर पाया न जाए पड़ पड़ पंड़त जोत की ठके पेखी परम पलाए गुर पेटे सहज पाया अपनी किर्पा करे रजाए पाई रे गुर्बिन सहज ना होए शब्दे हीते सोज उपजय हर पाया सच सोए रहाओ गुरू जी केंदे हन की सारी ही स्ट्रिष्टी मन दे शांती दे लई तरस दी है हर एक इंसान ए चौंदा है की उसनों शांती प्रापत होवे उस दा मान पटकना दे विच ना प्यार है पर इहे गुरू दी शर्ण तो बिना संबब नहीं है जिनाचर्थ उसी गुरू दी शर्ण दे विच पै के गुरू दी सिख्यानों नहीं समझ दे इस सहज अवस्था हासल नहीं कर सक दे पंडत ते जोधशी आद जोने उह तरमक प्तारमक पुस्तकां पढ़ पढ़ के ठक गए पेखी सादू ने ओभी पटक पटक के कुराहे ही पए पर ओ सहज अवस्था लब न सके क्योंकि उना ने गुरू दे लड़ लगना नहीं समझ जिनाउत्ते प्रमात्मा अपनी रजा अंसार करपा करदा है उहो गुरू नू मिल दे हन ते गुरू नू मिलके सहज अवस्था दी प्राप्ती कर दे हन भाई गुरू दी शरन तो बिना मनुकद अंदर आत्मक अडोलता पैदा नहीं हुनदी, गुरू दे शवद में जज जड़न तो ही आत्मक अडोलता पैदा हुनदी है ते वां सद्धा थे रहन वाला प्रमात्मा उधे नरसांज बनदी है अज़दी जैसी कड़ीदी कल करिये अज़दी कल करिये ता साधा मन बहुत ज़्यादा पटके हुए बहुत ज़्यादा अशानता है सानू सौ तरादियां फिकरां बढ़िया रहें दिया हैं ज़्यादा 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 जिस तरांदी भी परस्तिती देविच है ओँ इनसान खुश होएगा। ते गुरू जी ने कहा है कि ए जो अवस्था है गुरू दी शर्न पैबिना हासल नहीं हुंदी। सहजे गावया थाई पवय बिन सहजे कथनी बाद सहजे ही पगत उपजय सहजे प्यार बेराग सहजे ही ते सुख सात हुए बिन सहजे जीवन बाद सहज सलाही सदा सदा सहज समादी लगाए सहजे ही गुन उच्रे पगत करे लेवलाए शवदे ही हर मन वसय रसना हर रस खाए इते गुरू जी कैन्दे हैं की पर्मात्मान नामदा कीर्तन कर्ण दावी ता ही फैदा है जेकर तो हादा मान सहज अवस्थादे वीच्छे है जेकर तुसी आत्मक पष्टे अडोल होँ जेकर तो अडाम मान शान्त है जेकर तुसी एकपा से किर्तन कर रहे हूं उस पर मातमा दे नाम दा सिम्रन कर रहे हूं बेशक शिरी गुरु गरंद साहिब जी चूँ कोई पाठ कर रहे हूं पर तुहाँ डम मान के ते होर पटक दा फिर्दा है ता उस पाठ करन दा सिम्रन करन दा जा किर्तन करन दा कोई फ उना दा कोई फाइदा नहीं हुंदा गुरू जी सानू प्रेरत कर दे हन के तुसी जेकर प्रमात्मा दे नाम दा सिम्रन करना है प्रमात्मा दे गुन कौने हन ता पहला अपने माननू सहज अवस्था दे विच लेके आओ फिर उस प्रमात्मा दे गुना दा गान करो शांत अवस्था देविच रहे के कीता होया प्रमातमादा सिम्रन और कीता ना कीता एक बरबर है सहजे काल विडारया सच सरनाई पाए सहजे हर नाम मनवसया सची कार कमाए सेवडपागी जिन्नी पाया सहजे रहे समाए माया विच सहज ना उपजाए माया दूजाए पाये मनमक कर्म कमावने हमाय जलाय जलाये जमन मरन ना चुक कई फिर फिर आवाजाए गुरू जी कहन दे कि जिन्हा मनुखा ने उस परमात्माते नल सांज पाके अपने अंदर आत्मक अडोलता पैदा करली ते आत्मक मौत नू मार लिया पाव कि आत्मक मौत तोर्टे मरन तो अपने आपने आपनू बचा लिया उ सदा निबन वाली कार्ण कार्ण उना दे अंदर प्रमात्मादा नाम आवस्दा है जिना ने प्रमात्मादा नाम प्रापत कर लिया उह बंदे वड़े पा गाम वाले हो गए उस सदा आत्मक अडोलता वेच लीन रहें दे हन ते अगली हैं पंक्तियां दे वेच गुरू जी केंदेन की माया दे मो वेच जिना चरसी ठीके रहांगी उना चरसानू आत्मक अडोलता पैदा नहीं हुंदी बड़े ही सपष्ट शब्दा दे वेच ए पंक्ति लिखी गई है कि माया वेच सहज ना उपजाए माया दूज्जा पाए कि माया दूज्जे तरह दे प्यार दे वेच फसंदी है ते माया दे वेच पिछे लाग के जो दो मानमुख हो जन्दा है अंसान ते मानमुख ता वाले कर्म करदा है ता ओधे अंदर हों में पैदा हुंदी है ते हों में दी अग ऐसी अग है जो बंदेनू अंदरों अंदर सार दी ही रेंदी है ते ओधा जन्म मरन दा चक्र कदे भ नहीं हुन्दा टिके रहां आत्मक अडोलता पैदा नहीं हुन्दी माया दे तन गुणा कारण जीव पटकना दे बच पैके कुराहे प्यारेंदा है माया दे तन गुणा हन की रजो तमो ते सतो की पाब पहला इंसान चाओंदा है की मैं रजलमा पेरो दी तमा वधिजन्दी है ते फेरो नू हुन्दा है की मेरी तमा पूरी हो जाए जिव के कदे भी पूरी नहीं हुन्दी ते फिरो माया दे बच इनना ग्रस्त हो जन्दा है कि मान सेकता और ते सात दा रहन्दा है ता रजो तमों ते सतो माया दे इनना तिनना गुणा दे करके कहेंदे कि जीव पटकना दे बच प्यार रहन्दा है केंदे की तारमेक पुस्तका पढ़न दा विचारन दा ते होरना नू सुनाओन दा कोई लाव नी हुंदा क्योंकि जीव अपने मूल परवू तो खुंजगे गल्थ जीवन राते तुर्दा है तारमेक पुस्तका श्री गुरु गुरांट साहिव जी भी एक तारमेक पुस्तक है साड़े गुरुवानियां से ख्यामा उदे विच दर्जने जेकर असी उन्हानों सिर्फ पड़ी जामांगे जहां जिस तरह के हुन मैं विचार कर रहा हैं केसी इस तरह विचार करी जामांगे जहन दूजय नू सुनाई जामांगे जहन दूजय दू सुनी जामांगे पर उन्हानू समझ के जन्दगी दे वच लागू नी करांगे ताद तक साड़ा एक तारमेक पुस्तक पढ़नदा कोई फैदा नहीं है तो गुरू जी केंदे हन कि इन अतार में का पुस्त का पढ़न दा कोई फैदानी जदों दा कि तुसी माया दे मोच फसे हुए हूं माया दे तिन्ना गुनादों उपर उठके चौथी आत्मक अवस्था दे विचे जदों मनुख पहुंचता है तो उठे मानदी शांती प्रापत हुंदी है पर इहे चौथी अवस्था गुरू दी शर्न पे आँ ही प्रापत हुंदी है तो दूजे पासे गुरू जी केंदे हैं कि जो प्रमात्मा दा नाम है ओ एक अदपुत खजाना है सव पदार्था दा खजाना है ते हो माया दे तिन्ना गुनादों निरलेप है पर इहे समझ इंसान नूँ ओदों ही पेंदी है जदों ओहो आत्मक अडोलता दे विच है ते सहज अवस्था दे विच मनोख तदे पहुंचेगा जदों ओहो गुरू दी शारन पएगा गुरू जी केंदे कि परमात्मा जो है कुराहे पए बंद्यानू भी सिद्धेरा पादेंदा है जेकर मनोख सचे तौर ते गुरू दी शारन दे विच आ जावेतां जेकर एक खाली पादे दी तरह गुरू दे कोड जाके बंदा बैठे गुरू दियान सिख्यामा नू सुने ते उना सिख्यामा दे रहन अपने उस अकल दे पादे नू परे तां क्राहे पए हुए बंदे भी सिद्धे रहा पैजान दे हन बिन सहजे सब अंद है माया मो गुबार सहजे ही सोजी पई सच्चे शब्द अपार अपे बक्स मिलायन पूरे गुर करतार सहजे अदिस्ट पशानिया निर्पाव जोत नरंकार सवना जीयां का एक दाता जोती जोत मिलावन हार पूरे शब्द सालाही है जिस दा अंतना प मारा वार केंदे की मन दी शान्ती तो बिना सारा ही जग्त जो है माया दे मो दे विच अन्ना होया रेंदा है सारे ही संसार दे उत्ते माया दा को पहने रा शाया रेंदा है सदा थिर प्रभू दी सेफ्त सला दे शाब्द राही जिस मनुख नू आत्मक अडोलता विच पेंदी है और उस अपार प्रभू विच्च सूरती जोड़ी रखदा है ते ऐसे पागावले मनुखानू प्रमात्मा आप ही अपने नाम देविच्च जोड़दा है आप ही उन्हें दे मेहर करके उन्हें अपने नाल मिलांदा है आत्मक अडोलता देविच्च पहुंच के प्रमात्मा नल सांज बन दी है ओस प्रमात्मा नल जो सानू इना अक्खा देनाल नहीं दसदा जिसनू किसे दा कोई डर नहीं है जो निरा चानन ही चानन है ते जीदा कोई खास सुरूप दस्या नहीं जा सकता असी प्रमात्मा दे रूप नू एक्स्प्लेन नहीं कर सकते साथे गुरुईवा ने बार बार एक गल कही है कि परमात्मानु असी कोई अकार कोई रूप नहीं दे सक्दे हुँ नेराकार है ओही परमात्मा जो सारे जिवानु दाता देनवाड़ा है सव- दी जोटनु अपनी जोट दे वेच मलान दे समरत है पूरे गुरु दे शब्द नहीं उस पर मातमा दी सिफ्ट सला करनी चाहिंदी है जिस दे गुणा दा अंत नहीं पाया जा सकदा ते ओदे वडपन दा औरला परला बनना नहीं लब्या जा सकदा ग्यानियां का तन नाम है सहज करे वपार अंदन लाहा हर नाम लेन अख़ट परे पंडार नानक तोटना आवई दिये देवनहार जेडे मनुख परमातमा दे नाल डूंगी सांज पालें देहन परमातमा दा नाम ही उना दा असली तन बन जन दा है ते ओहो उस परमातमा दे नाम दा ही वपार कर देहन सहज अवस्था देविच टिक के पहला भी एक दो वीडियो देविच गल आई है की परमातमा दे नाम दा नादा बपार जो है ओहो इस तरह नादा बपार नहीं जो आज कल साड़े देश दे विच बाब्याने चला रख्या है प्रमातमा दे नामता अंधा बपार ए है कि तुसी खोद जे करता अनू कोई समझ आई है ता ओस समझ तुसी दूजे लोग का दे विच भी वंडो ते ओस समझ नू बंडन दे बदले दे विच तुसी उन्हा तो कोई माया प्रापत नहीं करने तुसी उन्हा नू एक इंसान दे ता और ते कोई कल समझ आउनी है ता कि ओ भी सहज अवस्था दी प्रापती कर सकन ओ भी अपने मान नू शांत कर सकन ते जिड़े मनुखा ने एह साज अवस्था प्रापत कीती है उन्हा को नाम तान दे तोट खजाने हन ते एक खजाने गुरू जी कहेंदे हन कि परमात्मा ने ही उन्हा नू देते हन ते ओहो दिन्दा ही रेंदा है इन्हा खजाने दे वच कदे भी तोट नहीं होंदी इते ही शिरी गुरू गरांत साहिफ जी दे अठाट में पने दी व्याख्या दी समापती हन दी है तो अड़ा बहुत बहुत तनवाद इस वीडियो नू वेखन दे लई सुनन दे लई पढ़न दे लई समझन दे लई ते उमीद कर दे हां कि तुसी इन्हा अपनी जंदगी दे विचे लागू नी कर दे उना चर इनन पढ़न सुनन दा कोई फैदा नहीं आए थी समापती कर दे जी वाहिगुरू जी का खाल सा वाहिगुरू जी की फते ही